सियाचिन ग्लेशियर में रहे।
सियाचिन ग्लेशियर में भी।
कहाँ कहाँ रहे आप? एक बार यह वर्दी सम्मान के साथ रखी गई है, इसका मतलब एक बार आप इस, उसको उठाइए।
जी बिल्कुल
अब हम इसके बाद आते हैं कि पुलिस ने आपके साथ किस प्रकार का दुर्व्यवहार किया और आप कैसे लड़ रहे हैं।
बिल्कुल जी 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल। बात से खास करके जम्मू कश्मीर संभाग डिस्टर्ब था तो राष्ट्रीय राइफल का गठन किया गया और उसके अंदर योग्य से योग्यतम सैनिकों को, अधिकारियों को ट्रांसफ़र करके आर्मी से ही राष्ट्रीय राइफल में भेजा जाता होती है कि हमने कितनी सेवा की है, कितने साल सेवा की है और कहाँ कहाँ की है।
हाँ।
तो शॉर्ट में हम आपको बता रहे हैं कि ये प्रदर्शित करेगा कि हम टोटल लगभग तीस बत्तीस साल हमने सेवा की। जम्मू कश्मीर, सियाचिन ग्लेशियर, Leh Ladakh, foreign, high altitude area और वो इसमें ये जो रिबन्स है प्रदर्शित कर रहे हैं कितने ऑपरेशंस में हमने भाग।
हाँ,
दरोगा जी आप ये क्या कर रहे हैं? ये महिला जो है गिड़गिड़ा रही है, रो रही है और आप इसके साथ अश्लील हरकत कर रहे हैं। अपनी कुर्सी छोड़ करके महिला के पास है वो।
अच्छा।
और उसके बाद जब मैं प्रतिरोध कर रहा हूँ, ऑपरेशन रक्षक है इसमें, ऑपरेशन विजय है, ऑपरेशन पराक्रम है, ऑपरेशन मेघदूत है, ऑपरेशन सद्भावना है, यहाँ तक कि इवन ऑपरेशन कारगिल भी है। पुलिसकर्मी बाहर से दौड़ करके अंदर दाखिल होते हैं, कोई हाथ पकड़ता है, कोई पैर पकड़ता है, कोई सर पकड़ता है और सभी वहीं से मारना पीटना मेरे को शुरू कर देते हैं। और जैसे कि एक टेररिस्ट के साथ भी शायद ऐसा नहीं करते हैं, और टेररिस्ट की तरह हमको मारते पीटते बरामदे से होते हुए उस चैम्बर में चले जाते।
कारगिल की लड़ाई में युद्ध करने वाला फौजी सियाचिन ग्लेशियर और अन्य ऐसे स्थानों पर जहां आतंकवादियों का बसेरा है, जहां नित्य प्रति घटनाएं घटती रहती हैं, वैसे स्थानों पर अपनी सेवाएं देने वाला, विदेशों में भी जाकर के बड़ी भूमिका निभाने वाला फौजी जब जाता है थाने पर एक फरियाद लेकर के, दरोगा और पुलिसकर्मी कैसे पेश आते हैं। फौजी कोई सामान्य फौजी नहीं, आप जान करके दंग रह जाएंगे। जो कारगिल में युद्ध लड़ा हो, जिसके पिता भी फौजी रहे हों, और जो वीरों की धरती, जवानों का देश, बागी बलिया उत्तर प्रदेश, जो जनपद सबसे पहले आज़ाद हो गया हो, जेल का फाटक तोड़ करके अपने ऐसे लोगों को निकाला हो बाहर, डीएम को कहा निकल जा इधर से, अपना डीएम बैठा दिया, अपना एसपी बैठा दिया, ऐसा बलिया। आज हम उसी धरती के कैसे जवान से मिलवा रहे हैं। वर्दी आप देख रहे हैं, तीन स्टार है, और यह क्या है इसका मतलब, इसको भी हम बताएंगे, कहाँ कहाँ यह रहे हैं यह बताएंगे। नाम है दिवाकर पांडे। जय हिंद आपको।
जैन साहब,
पांडे जी, कारगिल में भी आप रहे, सियाचिन ग्लेशियर में रहे, कहाँ कहाँ रहे आप?
जी सर, सियाचिन ग्लेशियर में भी।
एक बार यह वर्दी सम्मान के साथ रखी गई है, इसका मतलब एक बार आप इस, उसको उठाइए और बताइए।
जी बिल्कुल
अब हम इसके बाद आते हैं कि पुलिस ने आपके साथ किस प्रकार का दुर्व्यवहार किया और आप कैसे लड़ रहे हैं।
बिल्कुल जी जी बिल्कुल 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 सर।
एक बार, एक बार बताएं,
हाँ जी साहब, सबसे पहले तो जितनी भी आम जनता है आ, वो ऐसे देखते भी समझ जाएगी कि यहाँ से शुरू होता है, ये हमारा स्टार होता है, कैप्टन का ये पहचान होती है।
एक बार, एक बार उठा के बताएं। हाँ हाँ, और ये क्या है?
और उसके बाद फिर ये जो है, ये हमारा जिस रेजिमेंट कोर के साथ हम हाँ।
आरवीसी।
काम करते हैं, जिसके अंडर कमांड में रह करके हम अटैचमेंट हो करके हाँ।
हाँ,
और जिस जिस भी बटालियन के साथ जो हमें काम करना होता है वो हम इनके अंडर कमांड में करते हैं, इनके सुपरविजन में करते हैं। हाँ। इंस्ट्रक्टर हो गया, इंस्ट्रक्टर का मतलब प्रशिक्षक हैं हम, फिजिकल और टेक्निकल ट्रेनिंग जो आ, जी ये तो क्या होता है कि जो अपने रेज जी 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 जो भी हमारे पास रेजिमेंट कोर की जो फिजिकल और टेक्निकल ट्रेनिंग होती है, जो हमारे नए युवकों को, जो रिक्रूट्स को ट्रेनिंग दी जाती है, और उसके बाद भी जो मिच्योर सैनिक हो जाते हैं, तो उनको भी हम क्लास जिसमें होता है कि class third, class second, class first, तो इस टाइप की ट्रेनिंग, ट्रेड वाइज ट्रेनिंग हम दे करके उन जवानों को क्वालिफाई करते हैं।
हाँ, किसको किसको ट्रेनिंग दी है फौज में और किस किस तरह की ट्रेनिंग? हाँ। हाँ।
उसके पहले हम खुद ट्रेनिंग लेते हैं, हाँ। तब हमें जा कर के इंस्ट्रक्टर का तगमा मिलता है। नाम हमारा नेम प्लेट लगा होता है, जिस बटालियन के साथ काम करते हैं, राष्ट्रीय राइफल्स है। मुख्यतः हम आपको बता रहे हैं राष्ट्रीय राइफल्स से सब लोग समझ जाएंगे कि राष्ट्रीय राइफल्स का गठन ही जब हमारा देश आतंकवाद से खास करके जम्मू कश्मीर संभाग डिस्टर्ब था, तो राष्ट्रीय राइफल का गठन किया गया और उसके अंदर योग्य से योग्यतम सैनिकों को, अधिकारियों को ट्रांसफ़र करके आर्मी से ही राष्ट्रीय राइफल में भेजा जाता है। उसके साथ काम करने का पार्ट वाइज जो मेरा अनुभव है लगभग 10 साल से भी ज़्यादा का है। टर्नओवर एक होता है मैक्सिमम 2 या 2.5 साल का, 3 साल का, बट मैं पार्ट वाइज लगभग 8 से 10 साल मैं काम उसमें किया हुआ हूँ, यानी उनके साथ मैंने
आ, पांडे जी आनरेरी कैप्टन से सेवानिवृत्त हुए, कैप्टन इनके साथ लगा हुआ है। पांडे जी अभी आ, समाप्त नहीं हुआ, अब एक बार फिर से आप वैसे ही उसी दशा में और यहाँ से बताएं।
जी जी और मैं आपको बता दे जी जी यहाँ से बता दे रहा हूँ, इसको हम रिबन्स बोलते हैं।
हाँ।
ये पहचान होती है कि हमने कितनी सेवा की है, कितने साल सेवा की है और कहाँ कहाँ की है।
हाँ।
तो शॉर्ट में हम आपको बता रहे हैं कि ये प्रदर्शित करेगा कि हम टोटल लगभग 30-32 साल हमने सेवा की है सेना के अंदर।
हाँ।
उसके बाद कहाँ कहाँ सेवा की है, खास करके मुख्यतः जम्मू कश्मीर, सियाचिन ग्लेशियर, लेह लद्दाख, foreign, altitude area और वो इसमें ये जो रिबन्स है प्रदर्शित कर रहे हैं कितने ऑपरेशंस में हमने भाग लिया है।
हाँ,
तो ऑपरेशन रक्षक है इसमें, ऑपरेशन विजय है, ऑपरेशन पराक्रम है, ऑपरेशन मेघदूत है, ऑपरेशन सद्भावना है, यहाँ तक कि इवन ऑपरेशन कारगिल भी है।
वाह, निन्यानवे में।
तो इतने जगहों पर, इतने ऑपरेशंस में हमने भाग लिया हुआ है। और मुख्यतः हमारी मैक्सिमम सेवाएं लगभग 30 साल में, अ, 20 से 22 साल की सेवा हमारी सिर्फ डिस्टर्ब इलाके में रही है।
अच्छा,
और बाकी सब ये मेडल्स हैं, जनरल साहब के दिए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मेडल्स हैं हमारे पास, जनरल अफसर commanding in chief northern command का बहुत इंपॉर्टेंसी होती है उसकी, लगभग 5-6 हमारे पास ये मेडल्स हैं। फॉरेन के भी हैं, फोर्स कमांडर का दिया हुआ है और फॉरेन भी हमने सेवा की है।
तुम्हारे मेडल को रौंद दूंगा, तुम्हारी टोपी को जूतों तले दबा दूंगा और तुम्हें पीटूंगा। फौजी फौजी फौजी, और दिमाग खराब कर दिया है इन सबों ने। ऐसा कह करके बुरी तरह से लात घूसों से पिटाई किया इस फौजी की, जो स्वयं आनरेरी कैप्टन से सेवानिवृत्त हुए हैं। बताने की आवश्यकता नहीं कि कितनी लड़ाई लड़ा इन्होंने और काल, कारगिल के युद्ध में भी किस जगह रहे आप?
जी।
द्रास कहाँ?
अ, बटालिक द्रास में, फिर माइन कैप्चरिंग एक होता है जिसको हम बारूदी सुरंग कहते हैं।
बटालिक। हाँ
तो बारूदी सुरंग चूँकि हमने आर्मी डॉग्स होते हैं आर्मी के अंदर, उनकी बहुत भारी भूमिका होती है, आर्मी डॉग्स होते हैं।
हाँ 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 हाँ।
मैं डॉग कोर्स क्वालिफाइड हूँ, आर्मी डॉग ट्रेनर भी। तो आपसे मैं बताऊं कि उसके साथ, अ, जब दुश्मन हमारे इलाके को छोड़ता है, जब हमने उन्हें छोड़ने के लिए मजबूर किया, जब, अ, सैकड़ों की तादाद में आतंकवादी वहाँ से भागना शुरू हो गए, हिंदुस्तान आर्मी की कहर को नहीं झेल पाए, तो वहाँ बहुत भारी संख्या में बारूदी सुरंगें लगाई गई थी, जिनको हमारी यूनिट्स के समथिंग दर्जन की भर की संख्या में डॉग्स ने मिल करके उसको ब्लीच किया है।
अच्छा
यानी कि बारूदी सुरंग से हमने अपनी सेना को प्रोटेक्ट किया है, हमने ब्लीच किया है। तो हम कारगिल में भी रहे हैं। जी
पांडे जी, क्या हुआ? यह ब- बड़ी घटना है जिसे लेकर के आप लड़ रहे हैं और मुख्यमंत्री से लेकर के प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तक, अ, कैसे गए थे थाने में और किस तरह से दुर्व्यवहार किया?
जी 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 आ, साहब इतना सब कुछ मैं बता दिया तो भी मैं बताना चाहता हूँ कि 13 यानी 13 जम्मू एंड कश्मीर राइफल्स उसके साथ मैं अटैच था और 99 में उन्हीं के साथ मैं गया हुआ था कारगिल के लिए, क्योंकि वो बटालियन मूव की थी और उसके बहुत ऐसे बहादुर जवान और सेनाधिकारी भी हैं जो हमें भी स्प्लेंडर लगा हुआ है सर, स्प्लेंडर हमें भी लगा हुआ है।
अच्छा, हाँ, आप कहीं घायल वायल नहीं हुए थे? अच्छा अच्छा
वहाँ लगभग कोई सैनिक बचा नहीं है, जो बच गया शुक्र मनाइए, धन्यवाद, और जो शहीद हो गए उनको विनम्र श्रद्धांजलि मैं अर्पित करता हूँ, जो हमसे बिछुड़ गए भाई।
अच्छा, मनोज पांडे जो म-, म-, अ,
जी जी वहाँ रहे थे, हम, हम मिले हुए हैं उनसे, मनोज पांडे जी का।
परमवीर चक्र विजेता का मरणोपरांत जिन्हें सम्मान मिला।
जी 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 बिल्कुल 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 सर।
अच्छा,
और ऐसे करके कई ऐसे अधिकारी और जो सैनिक हैं वहाँ पे हमारी आंखों के सामने शहीद हुए।
चलिए सर, अब हम लोग आते हैं थाने पर।
जी, थाने पर आ जाते हैं। ठीक जी, स-, ये 21 जनवरी 2024 की घटना है।
आ, कौन सी तिथि थी और थाने पर क्यों गए थे आप?
21 जनवरी 2024 को मैं थाने पे जाता हूँ, नगरा थाना, उत्तर प्रदेश के बलिया जिले का नगरा थाना पड़ता है।
कौन सा थाना?
उसके एसएचओ होते हैं अतुल कुमार मिश्रा, थाना प्रभारी। तो मैं जब जाता हूँ दिन के लगभग, अ, सवा बारह बजे के आसपास में, तो वहाँ मैं जब जाता हूँ तो देखता हूँ कि 10-15 मिनट वेट करने के बाद उनके चैम्बर से, यानी कि उनके ऑफिस से आवाज़ आ रही होती है और उसमें आवाज़ किसी महिला की भी होती है। तो मैं चला जाता हूँ, डायरेक्ट चला जाता हूँ और बोलता हूँ कि जय हिंद सर, मैं आई कम इन सर। इतना मैं बोलता हूँ, वहाँ का नज़ारा कुछ अलग था। वहाँ पर एक महिला बैठी हुई थी। वो महिला बार बार प्रतिरोध कर रही थी और थाना अध्यक्ष उस महिला के साथ अश्लील हरकत कर रहे थे, छेड़खानी कर रहे थे। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ मुझे ही पता चला। दरवाज़ा बंद था, क्यों बंद था दिन में? वहाँ महिला पुलिसकर्मी कहाँ थी, जेंट्स कहाँ थे? तकरीबन, अ, आ, 7-8 मीटर की दूरी पे ही वहाँ जेंट्स और लेडीज़ जो पुलिसकर्मी थे बैठ कर खड़े होकर के और वो हा ही कर रहे हैं, मतलब कि बहस कर रहे हैं आपस में। और महिला का उनसे तर्क वितर्क झगड़ा फसाद हो रहा है, बात आवाज़ बाहर निकल के आती है। मैं जाता हूँ, घुसता हूँ ऑफिस में और घुसते ही क्या होता है कि मैं यही प्रतिरोध करता हूँ, मैं दरोगा जी आप ये क्या कर रहे हैं, ये महिला जो है गिड़गिड़ा रही है, रो रही है और आप इसके साथ अश्लील हरकत कर रहे हैं। अपनी कुर्सी छोड़ करके महिला के पास हैं वो।
अच्छा।
और उसके बाद जब मैं प्रतिरोध कर रहा हूँ कि आपको शोभा नहीं दे रही है दो स्टार लगा करके, हाँ मैं गाली नहीं दिया हूँ, मार पिटाई नहीं किया हूँ, वहाँ का सीसीटीवी कैमरा गवाह है, तो दरोगा जी क्या करते हैं कि अब वो इस चीज़ को सहन नहीं कर पाते हैं, उनके कार्य में दखल अंदाजी हो जाती है। उठ उठ करके तो नहीं उठे ही हुए थे, दौड़ करके हमारे पास आते हैं और मेरी टोपी के ऊपर लिखा था कारगिल वार मेमोरियल, और उस टोपी को बड़े शौक और घमंड के साथ मैं लगाया करता था बीच बीच में। तो उस टोपी को उतारते हैं और उतार करके पैरों से रौंद देते हैं, पैरों से रौंद देते हैं अपने। मैं बोलता हूं कि सर ये आप क्या कर रहे हैं, ये टोपी आप पैरों से जो रौंद रहे हैं ये ये तो बहुत गलत कार्य है। तो बोलती है अच्छा ठीक है, तुम कारगिल की लड़ाई लड़के आए हो, मैं तुमको कारगिल की लड़ाई लड़ाता हूँ यहाँ थाने में। लिहाजा साहब क्या होता है कि चार से पांच पुलिसकर्मी, चूंकि वो आवाज़ आवाज़ सुन करके भी आ जाते हैं और आवाज़ भी देते हैं, ऐसे करते हैं मिश्रा मिश्रा ऐसे आवाज़ देते हैं, तब तक चार से पांच पुलिसकर्मी बाहर से दौड़ करके अंदर दाखिल होते हैं। कोई हाथ पकड़ता है, कोई पैर पकड़ता है, कोई सर पकड़ता है और सभी वहीं से मारना पीटना मेरे को शुरू कर देते हैं। और जैसे कि एक टेररिस्ट के साथ भी शायद ऐसा नहीं करते हैं, और टेररिस्ट की तरह हमको मारते पीटते बरामदे से होते हुए उस चैम्बर में चले जाते हैं जहां एफआईआर दर्ज होती है, जहां कंप्यूटर रूम उनका है। दो सीसीटीवी कैमरे मैंने खुद प्रत्यक्ष देखा हुआ कि वो कैमरे भी लगे हुए हैं।
वहाँ भी हमारे साथ मार पिटाई की जाती है, हाथ से पैर से जो जूते पहने हुए थे पुलिसकर्मी, इवन उससे भी, और मेरे चेहरे के ऊपर, सर के ऊपर, यानी कि एक नहीं होता है ट्रेनिंग में, ठीक है आपको सिखाई जाती है ट्रेनिंग में कि अंतर्घाव जिसको हम बोलते हैं कि मारो कि कहीं टाँका भी ना लगे और मेडिकल भी सिद्ध ना हो, हम अंदरूनी ऐसी कुटाई इनकी कर दें। उसका, उस प्रशिक्षण का इस्तेमाल उन्होंने मेरे ऊपर किया है। एक आर्मी, एक्स आर्मी कैप्टन के ऊपर जो है उन्होंने इसका इस्तेमाल बखूबी किया है। फिर भी कहीं ऐसा चोट मुझे लग गया कि मेरे नाक से और मुंह से ब्लड निकलने लगा है। तो मेरी एक रुमाल ब्लड से पूरी जब ग्रसित हो गई तो उसको उन्होंने छीन लिया ज़बरदस्ती। फिर भी मेरे पास कुछ साक्ष्य हैं, तो अभी उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी है। शर्ट के ऊपर ब्लड के छींटे हैं, रुमाल के ऊपर ब्लड के छींटे हैं। मैं नीचे गिर गया, वहाँ एक कुर्सी रखी हुई थी, अरे कुर्सी हटाओ हटाओ जंगल। और देखिए उसी में सेना के खिलाफ ये लोग टिप्पणी भी कर रहे हैं, ये कुर्सी हटाओ, उसी पर बोलने की जंगली है ये सब। दस महीने तो बॉर्डर पे पड़े रहते हैं जंगल झाड़ में। इस चीज़ को मैं सुन रहा हूँ बखूबी, और मार भी रहे हैं, हाथ भी उठा रहे हैं हमारे ऊपर। और दो महीने के लिए आते हैं, सिविल की चकाचौंध को देखते हैं, दारू पी करके हंगामा करते हैं, छेड़खानी करते हैं, और दारू पी करके, हाँ यही सब चीज़ें, मतलब हंगामा करते हैं आकर के। इन्हों ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होता है। इनका ठेका मैं ले रखा हूँ, मैं इनको ठीक करता हूँ, अब मैं इनको कारगिल की लड़ाई लड़ाता हूँ। और, और कुछ बता दें, जो चीज़ हमने सुना है उसके बाद एक शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया कि इसको ये नहीं पता है कि UP पुलिस इनकाउंटर भी करती है। तो मैं ये भी नहीं, थोड़ा बोलने की अवस्था में था, मैं बोला सर UP पुलिस तो शायद अपराधियों का इनकाउंटर करती है ना। बोला नहीं, जो पुलिस के साथ जबान लड़ाता उसी का हम इनकाउंटर कर देते हैं। जो पुलिस के साथ जबान लड़ाता है, तुम्हारी तरफ पेश आता, उसी का हम इनकाउंटर कर देते हैं। और हमें पता है कि तुम लोग सेना के आदमी ना अपने आप को सिविल पब्लिक के अंदर तुम्हारा रेपुटेशन जो भी है ना वो सब ढकोसला है। आज के डेट में अगर सबसे भ्रष्ट कोई संस्था है तो Indian army है। दरोगा जी के मुंह से कही हुई बात मैं आपको बता रहा हूँ, वो Indian army है, जो कि बहुत ज़्यादा तुम्हारे सैनिक, सॉरी तुम्हारे सैन्य अधिकारी करप्शन करते हैं। जितना भर्ती में घोटाला होता है, करप्शन होता है, सेना के अंदर जितना करप्शन होता है, वो बोल रहे हैं।
मतलब यह मारते जाते थे लोग और इस तरह से बोलते जाते।
और उनका साथ यही नहीं साहब, इनका साथ ऊपर दो लोग जो कि एक एफ आई आर दर्ज करने वाला आ, मुंशी है, मतलब पुलिसकर्मी है हम कहेंगे, और एक कंप्यूटर पे बैठा हुआ है, वो हंस रहे हैं।
मुंशी, मुंशी दीवान,
हंसने का मतलब क्या हुआ? समर्थन देना। वो भी हंस रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं कि बिल्कुल बिल्कुल दीवान जी आप सही कर रहे हैं, बिल्कुल दरोगा जी आप सही कर रहे हैं, बिल्कुल मिश्रा जी आप सही कर रहे हैं। यानी कि सब एक दूसरे का साथ दे रहे होते हैं। वहाँ संख्या होती है, अतुल कुमार मिश्रा जी तो है ही हैं, उसके बाद जो एक मुन्ना लाल यादव, जिनको मैं, जिनका नेम प्लेट मैंने पढ़ा हुआ है, एस आई, एस आई छुन्ना सिंह है। दो लोगों को तो मैंने मतलब पढ़ लिया नेम प्लेट, बाकी लोग नेम प्लेट नहीं लगाए हुए थे। उनकी संख्या लगभग तीन के करीब थी, तो तीन दो पाँच, दो ऊपर बैठे थे, सात और इनको लेके आठ, यानी एक आठ हो गए लगभग। तो इतनी संख्या में लोग उस चैम्बर के अंदर मौजूद थे और सब एक दूसरे का समर्थन कर रहे थे। मैं पानी मांग रहा था, पानी नहीं दिया गया, दवा मांगा, दवा नहीं दिया गया। वीडियो बनाने की कोशिश जो लोग किए उनका मोबाइल जब्त कर लिया गया। मोबाइल तो मेरा भी जब्त कर लिया गया था। मेरे मोबाइल को खंगाला गया, छेड़खानी की गई। बैग के अंदर राम जन, प्राण, भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा बाईस तारीख को होनी थी। अब ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि मैं भी अपने गांव में शोभा यात्रा निकालने के लिए आ, किसी युवक के साथ आया हुआ था। मेरे बैग में से, यही बैग था मेरे पास, सॉरी रखा हुआ उधर, तो बैग के अंदर से साढ़े तीन हज़ार रुपये भी निकाल लिए गए थे जब मुझे वापस किया गया बैग। तो मोबाइल के साथ छेड़खानी की गई थी, अत्याचार तो बहुत ज़्यादा किया गया थाने के अंदर। रात को ग्यारह बजे के करीब मुझे छोड़ा गया, उस महिला को भी छोड़ा गया। उस महिला जब वहाँ से पीछे से आई है, मैं कि सर आप लोग क्या कर रहे हैं, ये हमारी मदद किए हैं और हमारे लिए इन्होंने बोला है और आप लोग सब लोग मिल करके मार पीट रहे हैं, तो उसको ले जा करके बंद कर दिया। ये बाद में पता चला कि भाई कहाँ ले गए। फिर बाद में जब हम लोग मिले हैं तो बताए हैं कि हमको जेंट्स से मेरा हाथ पकड़ के, के मोबाइल छीना और ले जा कर के फिर उसी दरोगा जी के ऑफिस में मुझे बंद कर दिया गया आधा घंटे के लिए। और रात को लगभग साढ़े दस पौने ग्यारह बजे हमें छोड़ा गया कि आप जा कर के मीडिया के अंदर ये बात नहीं बताएंगे, हमारे उच्चाधिकारियों तक ये बात नहीं बताएंगे।
कुछ लिखवा के छोड़ा, ऐसे ही छोड़ा?
लिखवाया तो कुछ नहीं। आ, हाँ, वो जो एक रजिस्टर भरा उन्होंने, वीडियोग्राफी कर रहे हैं, मेरे से साइन वगैरह तो हो नहीं रहा है, वीडियोग्राफी कर रहे हैं, सामान वामान आपका सब ठीक ठाक है, चेक कर लीजिए। मैं चेक करने की अवस्था में बिल्कुल नहीं था। अपना बैग किसी ने उठाया हमारे चाचा के जी जी रात को लगभग साढ़े दस पौने ग्यारह बजे छूटा।
चलिए ग्यारह बजे आपको छोड़ दिया, फिर क्या किया आपने? फिर क्या किया?
उसके बाद साहब मैं जाता हूँ नगरा स्वास्थ्य प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में लेकर के मेरे सहपाठी जाते हैं। वहाँ जाने के बाद मेरा ट्रीट तो करते हैं, उसके बाद वो रिफ़र कर देते हैं और एम्बुलेंस जो आती है एक सौ आठ नंबर है शायद, उस एम्बुलेंस वो रिफ़र कर देते हैं। डॉक्यूमेंट्स हमारे पास है बलिया सदर हॉस्पिटल के लिए। वहाँ मैं जाता हूँ, लगभग साढ़े बारह एक बजे के करीब मैं वहाँ पहुँचता हूँ। तो वहाँ भी मेरा ट्रीटमेंट होता है इमरजेंसी में। और दूसरे दिन भी फिर मैं दवा इलाज कराता हूँ। उसके बाद फिर मैं घर आता हूँ। घर आने के बाद एक प्राइवेट नर्सिंग होम है नगरा में ही, वहाँ भी मैं अंडर ट्रीटमेंट पंद्रह से बीस दिन तक रहता हूँ। और जब थोड़ा सा अच्छा होता हूँ तो आगे की कार्रवाई बताऊँ। मैं जाता हूँ सीओ साहब के पास। सीओ फ़हीम कुरैशी साहब होते हैं, वो भेजते हैं। पहले तो फ़ोन नहीं उठाते हैं। उस दिन हमारे सहपाठी लोग बहुत फ़ोन किए कप्तान साहब को, जो फ़हीम कुरैशी साहब है जिनके अंडर में तीन चार थाने आते हैं, फ़ोन नहीं उठाते।
CO CO CO
जी जी CO साहब वो फ़ोन नहीं उठाते हैं, लिहाजा वो भेजते हैं हमें एसपी साहब के पास। मैं जाता हूँ एसपी साहब के पास, देवरंजन वर्मा जी होते हैं। पहले दिन नहीं मिलते हैं, दूसरे दिन समय नहीं होता है, तीसरे दिन बड़ी मशक्क़त के बाद वो मिलते हैं। वो भेज देते हैं डिप्टी एसपी बोल रहे हैं दुर्गा प्रसाद तिवारी जी हैं, उनके पास आप जाइए, Additional SP वहाँ जाइए।
additional SP.
वहाँ मैं जाता हूँ, वो फ़ोन कर देते हैं सीओ साहब को कि एक ऐसी ऐसी केस है, अरे वही फौजी वाली केस है, यानी कि इनको पहले से पता होता है। इतना तो साहब हम भी डिपार्टमेंट से रिलेटेड हैं। अरे वही फौजी। और ये भी देखिए कि देवरंजन वर्मा जी जो एसपी साहब हैं, उन्हें पहले से सब ब्रीफिंग होती है, वो भी दरोगा जी के साथ फ़ोन पे लगे होते हैं, अंदर से फ़ोन ही करते हुए निकलते हैं कि अरे हाँ हाँ वो फौजी आया हुआ है, वो यार जो मार पिटाई का आरोप लगा रहा है तेरे ऊपर। अतुल कुमार मिश्रा जी से ये बात हो रही है, कंफर्म है, उनका कॉल रिकॉर्ड भी चेक करेंगे तो। उसके बाद आ, क्या होता है कि हमें भेज दिया जाता है कि आप जाइए फिर सीओ साहब के पास। सीओ साहब के पास आता हूँ, सीओ साहब फ़ोन करके बताते हैं कि ठीक है, नगरा में फ़ोन करते हैं थाना अध्यक्ष के पास या जहाँ भी कि कल सीसीटीवी कैमरे का रिपोर्ट लेकर के हमारे पास पहुँचो। वैसे तो सीसी ऐसी घटना है तो सीसीटीवी कैमरे की रिपोर्ट तुरंत तुम्हें निकाल के भेजनी चाहिए, बट ठीक है कल मेरे पास लेकर के पहुँचो लगभग साढ़े ग्यारह बजे तक, ठीक है। और आपको मेरे लिए बताया जाता है कि आपका जो एप्लीकेशन आपने दिया है उस फ़ोन नंबर पे आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि क्या जांच हुई है। मुझे तीन महीने, तीन दिन नहीं, तीन महीने चार महीने बीत जाते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है साहब। मैं आईजीआरएस भी करता हूँ मुख्यमंत्री पोर्टल पे, आईजीआरएस का भी कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मुझे मिलता है। उसके बाद मैं डीजीपी महोदय के पास पुलिस मुख्यालय में जाता हूँ, वहाँ भी मैंने पत्रक दिया। मैं खुद मुख्यमंत्री महोदय के पास गया, लेकिन सचिव महोदय मिले, मुख्यमंत्री महोदय नहीं मिले। तो सचिव को हमने जो है कि अपना पत्रक सौंप दिया हमने। उसके बाद फिर केतकी सिंह जी के पास आवास पर उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी आए हुए थे, उनको भी जा कर के मैंने इतला किया वहाँ। लेकिन ये हमने इतला किया कि छोड़ते समय दरोगा जी ने बोला था कि एक चीज़ तो नोट कर लेना, इत्तेफाक से आप कहीं भी चले जाओ, मीडिया में भी चले जाओ, किसी बड़े से बड़े प्रशासनिक और राजनीतिक अधिकारी के पास चले जाओ, हमारा कुछ नहीं होने वाला है। क्यों नहीं होने वाला है? क्योंकि मैं खुद ही जो है कि मैं रिलेटिव हूँ ब्रजेश पाठक जी उप मुख्यमंत्री को जानते हो? मेरे से उप मुख्यमंत्री को जानता है? ऐसे जानते हो नहीं जानता है? मैं बोला हाँ उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी हैं, ठीक है, उनको मैं जानता हूँ, तो उनके बहनोई हूँ मैं, उनका मैं बहनोई हूँ, और इतना तो फ़ायदा हमें मिलेगा ही। अच्छा, तो यही प्रश्न मैं वहाँ करता हूँ कि आपके बहनोई जो है कि साहब इतना आतंक फैला रखे हैं, मैं तो कुछ नहीं, मेरे से भी ज़्यादा पीड़ित लोग वहाँ नागरा थाना के अंतर्गत हैं, आप जांच करा लीजिए। दर्जनों की संख्या में जिनको मैं जानता हूँ, बोलते हैं नहीं एक्शन होगा। मेरा मोबाइल नंबर उन्होंने नोट किया, सचिव को या पीए को नोट कराया अपना, बोले कि तीन दिन के अंदर अंदर कार्रवाई होगी, मेरे को लखनऊ पहुँचने दीजिए आप। और कार्रवाई यही हुई कि यहाँ से दरोगा जी को इक्कीस फूल माला पहना करके और विदा कर दिया गया आजमगढ़ पुलिस लाइन के लिए। और वहाँ लगभग लग रहा एक या डेढ़ महीने रखने के बाद उन्हें जब मैं उप मुख्यमंत्री महोदय को जब ये पूरी घटना की जानकारी दिया और पत्रक भी दिया, तो जो है कि उनको रौना पार का थाना अध्यक्ष बना दिया जाता है, यानी आजमगढ़ जिला के रौना पार थाने का थाना अध्यक्ष बना दिया जाता है। अब बताइए मैं कहाँ तक विश्वास करूँ?
दो स्टार वाले हैं कि तीन स्टार?
वो दो स्टार वाले हैं, शायद तीन स्टार वाले लोग यहाँ रखे जाते हैं।
अच्छा अच्छा पांडे जी, अब एक चीज़ बताइए, उसके बाद क्या किया?
जी
आप दौड़ चुके मुख्यमंत्री के यहाँ, अधिकारियों के यहाँ, पुलिस कप्तान के यहाँ, फिर आ, कहीं और गए?
जी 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 नहीं, फिलहाल मैं अभी स्टेट लेवल के जितने प्रशासनिक अधिकारी हैं जी और राजनीतिक जी जी कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ कुछ भी पावती नहीं मिली।
चलिए हो गया, उनका कुछ नहीं आया, मतलब कोई कोई आया नहीं और कोई उनकी पावती भी नहीं मिली कि आपका पत्र मिला और इनको जांच दिया गया।
रिसीव रिसीविंग तो मिलने का कोई प्रश्न ही नहीं है। रिसीविंग तो मना कर दिया, जब एसपी साहब मना कर दिए कि रिसीविंग यहाँ नहीं दी जाती है।
पंजीकृत डाक से भेजे कुछ,
सीओ साहब के पास नहीं मिल, हाँ पंजीकृत हमने भेजा है, हमने सीओ जी बिल्कुल मेरे पास है, हमने सीओ साहब को भी भेजा है, हमने एसपी साहब को भी भेजा है, डीएम साहब को भी हमने पत्रक दिया है, सब कुछ दिया है हमने।
मतलब वो आपके पास है उसका। चलिए फिर फिर कहाँ कहीं न्यायालय वगैरह में गए कुछ?
जी हाँ, उसके बाद मुझे मजबूरन न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा है और मैंने दरोगा जी के खिलाफ इस्तगासा दाखिल किया है और न्यायालय में वो मामला अभी विचाराधीन है। शायद इस आ, इस मंथ में, यानी कि वर्तमान जो मंथ सितंबर चल रहा है, जी हमारा बयान हो गया है, गवाहों का बयान हो गया है, सीसीटीवी कैमरे का रिकॉर्ड भी मांगा गया है।
आपका बयान वगैरह हो गया, कंप्लेंट फाइल किया है
और मज़े की बात यह है जी नहीं नहीं रिकॉर्ड नहीं दिए हैं।
आप? दिए यह लोग रिकॉर्ड? रिकॉर्ड दिए लोग न्यायालय में भी नहीं दिए।
मैं तो बोल रहा हूँ, मैं तो एक हफ्ते के बाद से चिल्ला रहा हूँ कि 21 जनवरी 2024 का उत्तर प्रदेश के बलिया जिला के नगरे थाने का सीसीटीवी कैमरे का रिकॉर्ड पूरे देश के सामने सार्वजनिक कर दिया जाए। पुलिस की पूरी काली करतूत उसके अंदर आ जाएगी कि एक दरोगा कैसे छेड़खानी महिला के साथ दिन दहाड़े कर रहा है और एक फौजी के साथ मैं जो कह रहा हूं उसी को तो आप प्रेषित करेंगे और जनता के ऊपर मानने ना मानना उनके व्यवहार और विचार के ऊपर डिपेंड करता है। बट सीसीटीवी कैमरे का रिकॉर्ड निकलवा दीजिए ना। मैं तो आप सभी से प्रार्थना कर रहा हूँ हाथ जोड़ करके, जितने भी प्रशासनिक अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, राजनीतिक नेता हैं, आप निकलवाइए बलिया जिला के नगरा थाने का सीसीटीवी रिकॉर्ड।
अच्छा एक चीज़ बताइए पांडे जी, एक चीज़ बताइए, जब न्यायालय ने सीसीटीवी का मांगा तो इन लोगों ने क्या जवाब दिया?
जी मांगा। इन्होंने यह भी जवाब दिया है कि थाने पर हमारे पास तो सिर्फ दो तीन महीने का ही रिकॉर्ड रखा जाता है, दो तीन महीने ही इस रिकॉर्ड को रखा जाता है।
अब सवाल एक बात का उठता है, गंभीर सवाल, कि घटना हुई, घटना के पाँच छः दिन बाद इन्होंने आवाज़ उठाया, कप्तान के यहाँ गए, सीओ के यहाँ गए, लिखा पढ़ी किया, तो इतना पर्याप्त समय तो था कि एक ऐसे फौजी के साथ जो स्वयं सैन्य अफसर रहा हो, अफसर में ही आएंगे यह लोग, और ऐसे महत्वपूर्ण युद्ध में शामिल रहा हो, तो ऐसे फौजी का मामला है तो उसे तो संरक्षित करना चाहिए।
जी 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 बिल्कुल
<coughs> अगर नहीं किया तो दरोगा ही क्यों, उनके ऊपर है, सीओ है, एडिशनल है, एसपी है, या सारे लोग दोष की परिधि में आते हैं।
जी जी बिल्कुल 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 आते हैं साहब।
मुझे यह नहीं पता कि इनका क्या मामला है, जो कह रहे हैं वो मैंने सुन लिया। अब यह है कि अगर सीसीटीवी कैमरा रहता हर थाने में अनिवार्य रूप से कोर्ट के आदेश पर लगवाया गया है। हर जगह है सीसी कैमरा कि कोई किसी के साथ इस तरह की घटना न हो, ह्यूमन राइट का हनन न हो, तो वह सुरक्षित क्यों नहीं कराया गया?
लगवाया गया जी।
यदि कैमरा सुरक्षित कराया गया होता तो सब दूध का दूध पानी का पानी होता।
जी।
अगर फौजी ने कोई चूक किया, गलती किया, तो आप वहाँ दर्ज करते मुकदमा और बताते कि साहब एक फौजी और इस तरह से उदंडता किया है। तो सारी उदंडता तो आपकी समझ में आ रही है और कैमरा सीसी फुटेज कैमरा का आप देंगे नहीं, देते भी नहीं हैं लोग। यही करेंगे, कुछ न कुछ हिला हवाली करते, टालते टालते, लटकाते लटकाते, तब तक लटकाओ जबकि कह दिया जाए कि साहब अब तो खत्म हो गया है प्रूफ।
जी।
तो पांडे जी ये लड़ाई लड़ेंगे आप?
जी, ये लड़ाई हम लड़ेंगे और दिलो जान से लड़ेंगे।
वो महिला क्या कर रही हैं?
आ, महिला डरी हैं, सहमी हैं, छुपी हुई हैं।
नहीं, मतलब उन्होंने जो उनके साथ हुआ, क्या हुआ आप ही जानते हैं, वो महिला जानती हैं।
जी। हाँ, हम भी उसके बाद हमें जो है कि उनके परिवार से घनिष्ठता बढ़ी है और उसके बाद नॉलेज का जो है आदान प्रदान हुआ है।
तो अच्छा ठीक है, वो उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या किया?
हाँ, उन्होंने भी यही हाल किया है। उन्होंने भी जितना हम चैनल आपको बता रहे हैं, इस सभी चैनल को उन्होंने भी पार किया है।
अच्छा।
और छेड़खानी की केस से उनके भी पक्ष में कोई भी आज तक अधिकारी कर्मचारी नहीं आया है, कोई रेस्पॉन्स नहीं मिला है। अंततः उन्होंने भी न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया है।
अच्छा, परिवार दाखिल किया उन्होंने।
उनको तो एसपी साहब भी बोल दिए कि आप यहाँ क्या करने आए, करने के लिए आए हैं हमारे पास। एसपी साहब देवरंजन वर्मा साहब बोले हैं कि यहाँ कौन सा आपको न्याय मिलेगा, आप न्याय लेना है तो जाइए कोर्ट में जाइए।
अच्छा।
महिला से आप कभी बयान लेंगे तो वो भी बताएंगी, उनका भी सोशल मीडिया पे वायरल है कई वीडियोस, आप पूछ सकते हैं। जो मुझे जानकारी हो मैं आपको दे रहा
पांडे जी, अफसोस कि भारतीय फौज जिसके वजह से सीमाएं सुरक्षित हैं, हमारी हमारी Bhartiya Sena जो लेह लद्दाख में ऐसे ठंड में, गर्मी में और तमाम परेशानियों को सहन करते हुए चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका से हमारी रक्षा करती है, यदि उन फौजियों के साथ ऐसा हो रहा है तो यह निश्चित ही, ये आपका I card है, निश्चित ही दुर्भाग्यपूर्ण है।
हूँ। ये तो I card है जी।
और यदि यह बातें सत्य हैं तो कदापि ऐसे लोग क्षमा के पात्र नहीं हैं और ऐसे लोग स्टेशन अफसर के पोस्ट पर तो कदापि रहने लायक नहीं है। ऐसे लोगों को जेल भेजा जाना चाहिए।
पुलिस अधीक्षक महोदय को हमने मेडिकल के लिए भी दिया था रिक्विजिशन। अब ये व्यवस्था है कि जब पुलिस चाहेगी तभी आपका मेडिकल किया जाएगा, लिहाजा मेरे पास मेडिकल रिपोर्ट नहीं है क्योंकि पुलिस ने तो नहीं कराया, बट ट्रीटमेंट जी प्रमाण है।
लेकिन आपके पास प्रमाण क्या है कि आपने पुलिस कप्तान को दिया है?
हाँ प्रमाण जी जी जी, पुलिस कप्तान को हमने ये दिया है सर। हमने देखिए आपको ये सब हमने आ, रजिस्ट्री किया हुआ है, ये आईजीआरएस है, पूरे डॉक्यूमेंट्स है हमारे पास।
और ये हमारे ट्रीटमेंट का है, हमने ट्रीटमेंट तो कराया है ना, मेडिकल नहीं करने दिए तो।
यह पत्र आपका है दो बारह दो हज़ार तेईस और घटना कब की है?
ये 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 है, ये है साहब, ये देखिए,
अच्छा, चौबीस एक दो हज़ार चौबीस।
ये जो है पत्रक हमने श्रीमान पुलिस अधीक्षक को प्रेषित किया है।
लेकिन इसका, इसका प्रमाण क्या है आपके पास, कैसे दिया है आपने?
आ, हमने रजिस्ट्री किया है, उसका भी हमारे पास प्रमाण है, रजिस्ट्री हमारे पास।
अब इसमें आपने सारी बातें बताया है तो कप्तान भी नपने लायक है। अगर सीसी कैमरा, सीसी कैमरा कप्तान ने सुरक्षित नहीं कराया है तो कप्तान भी कम दोषी नहीं है, नाप देने लायक है और पुलिस कप्तान रहने लायक नहीं है, क्योंकि आपने यह दिया है घटना के बाद, आपने भारतीय डाक से दिया है।
ये देखिए, ये रजिस्ट्री हमने किया हुआ है। जी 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 जी। और ये हमारा मेडिकल का है, देखिए साहब, ये इस पर लिखा हुआ है, देखिए रेफ़र किया गया है मेरे को, यहाँ रेफ़र टू लिखा है, refer to district hospital Ballia. ये उसी डेट का है, देखिए इस पर डेट भी लिखा होगा इक्कीस, इक्कीस जनवरी 2024।
हाँ, देख रहा हूँ।
ये रात को लगभग जो है कि ग्यारह बजे का है और साढ़े बारह एक बजे मैं बलिया भी पहुंचता हूँ, वहाँ का भी इसमें रिकॉर्ड है। ये देखिए बलिया का है, मेरे पास फ्रैक्चर केस भी है और सीओ साहब को भी हमने किया है, पूरी फाइल है और जहाँ जहाँ हमने पत्रक सौंपा है सबका मेरे पास एप्लीकेशन है।
तो दोस्तों यह रहा, आपको भी अफसोस हुआ होगा देख करके और कष्ट हुआ होगा कि यह देश किन परिस्थितियों से गुजर रहा है जब Bhartiya Sena के जवान और ऐसे अफसर के साथ इस प्रकार का दुर्व्यवहार, मारपीट और निकृष्ट आचरण का परिचय, जहां टोपी भी रौंद दी जाती है, तो देश कैसे चल रहा है और देश का कल्याण कैसे होगा, हमारी, आ, मो-, हमारी फंडामेंटल ड्यूटी क्या है और ऐसे लोगों से कैसे निपटना चाहिए।
जी
दोस्तों मैं हूं ब्रजभूषण दुबे और इन्हें आनरेरी कैप्टन दिवाकर पांडे जी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद पांडे जी आपको।
जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद साहब।